हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका sociology classes के हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो हम परिवार के बारे में देख रहे हैं। तो इससे पहले हम परिवार की परिभाषाओं, उनके प्रकार, उनकी विशेषताओं के बारे में चर्चा कर चुके हैं। तो आइए देखते हैं परिवार को उन प्रकारों में थोड़ा हम विस्तृत रूप में चर्चा करेंगे, परिवार कैसे होते हैं। तो सर्वप्रथम हम देखते हैं पितृस्थानिक परिवार, अर्थात निवास स्थान के आधार पर परिवार कैसे होते हैं। तो नवविवाहित जब पति के पिता के घर जाती है तो जॉनसन मानते हैं पत्नी के पिता के यहाँ भी, जॉनसन इसे मानते हैं कि अगर पत्नी के पिता के यहाँ भी होते हैं तो वह पितृस्थानिक होता है। तो हिंदू, मुस्लिम तथा भील, खारिया जनजाति में यह परिवार पाई जाती है, अर्थात पितृस्थानिक। मातृस्थानिक परिवार, तो मातृस्थानिक परिवार का जो वर्णन करते हैं सर्वप्रथम मार्डाक ने किया है। तो मात और पितृस्थानिक जो है परिवार का सर्वप्रथम वर्णन हेनरी मैन ने किया है। तो मातृस्थानिक परिवार जब विवाहित जोड़ा पत्नी के माता के घर आता है, घर जमाई बन जाता है, तो उसे मातृस्थानिक परिवार कहते हैं। गारो, खासी, तियान, मोपला, बैंट आदि में पाई जाने वाली यह प्रमुख है और इस पे ज़्यादा से ज़्यादा एक ना एक क्वेश्चन पूछा ही जाता है, खास करके पीजीटी और पीसीएस लेवल के एग्जामों में। अगला नौ स्थानिक परिवार। तो नौ स्थानिक परिवार जब नवविवाहित जोड़ा न तो अपने माता के, स्वयं के माता पिता के यहाँ और न ही वधू के माता पिता के घर जाता है और अपने नए घर के रूप में खुद को अलग करता है, तो वह नवस्थानिक होता है। ऐसा पश्चिमी समाजों में नव दंपति या नाइजीरिया में हौसा और ट्यू जनजाति में पाया जाता है। अगला मातृ पितृस्थानिक। तो जब नवविवाहित जोड़ों के कुछ समय के लिए पत्नी के पिता के घर और कुछ समय के लिए वर के पिता के घर निवास करते हैं तो उसे मातृ पितृस्थानिक निवास के रूप में देखा जाता है। ऐसा भारत की बैगा और गोंड जनजातियों में पाया जाता है। अगला है मामा स्थानिक परिवार, अर्थात जब नवविवाहित जोड़ा पति के मामा के घर निवास करता है तो परिवार केरल केवल मातृसत्तात्मक परिवारों में पाए जाते हैं। तो इस प्रकार के मामा स्थानिक परिवार केवल मातृसत्तात्मक परिवारों में पाए जाते हैं और मुख्यतः यह ट्रोपियांट द्वीपवासी और मेले मेलिनेशिया जनजाति में देखा जाता है इस टाइप के परिवार। अगला द्विस्थानिक या उभयगाही परिवार या बायोलोकल family. तो इसमें नवविवाहित जोड़ा पति पत्नी किसी भी परिवार के साथ रहने के लिए स्वतंत्र है जहां उसका मन करे। मूल स्थानिक परिवार के रूप में जब कन्या अपने पिता के घर और वर अपने पिता के घर में निवास करते हैं तो यह मुख्यतः ग्राम विवाही समूह में पाया जाता है कि लड़की अपने घर पे रहेगी और लड़का अपने घर में। तो यह केरल के नायर जनजाति में ऐसी विवाह की विशेषता देखी जाती है मूल स्थानिक।
अगला है पितृवंशी परिवार, वंश के आधार पर परिवार। तो पितृवंशी परिवार जिसमें बच्चे अपने पिता के सरनेम का प्रयोग करते हैं, अर्थात उपनाम का प्रयोग करते हैं, वंश का निर्धारण पिता के पक्ष की ओर होता है। यह विश्व में सर्वाधिक पाया जाने वाला टाइप परिवार का है। यह हिब्रू, ग्रीक, रोमन और भारत में जैसे समाज में पाया जाता है। अगला है मातृवंशी परिवार। तो यहाँ ऐसे परिवारों में जन्मे वंश का, बच्चे का जन्म या वंश का निर्धारण या सरनेम उसके माता के पक्ष के या माता का उपनाम से होता है। तो इससे संबंधित मार्गन, मैकलेघन, बैकोफन ने आदि मातृवंशी परिवारों में पुरानी <clears throat> पुश्तैनी परिवार माना है। तो इन्होंने कहा मातृवंशी जो परिवार थे यह बहुत पुराने परिवार थे जिनमें इस प्रकार की पाई जाती थी कि व्यक्ति के जो बच्चा होता था उसके माता का नाम या सरनेम दिया जाता था। वर्तमान समय में यह उत्तरी अमेरिकी भारतीय, मालाबार के नायर, हिस्सा की क्रो जनजाति, ट्रोबियान द्वीपवासी, अमेरिकी यूरोकी, श्रीलंका के वेद्दा और भारत की खासी गारों में पाया जाने वाला है कि यहाँ पर बच्चे का जो है सरनेम माता के सरनेम के आधार पर होता है। मैकाइवर एवं पेज ने मातृवंशी परिवार को मातृवत परिवार कहा है। अगला द्विनामी परिवार। तो इसमें वंश का निर्धारण माता पिता किसी का सरनेम लगाकर किया जा सकता है। तो यह नाइजीरिया की, नाइजीरिया के याको जनजाति जिसका अध्ययन इवांस पिचार्ड ने किया है, वहाँ पर पाई जाने वाली विशेषता है। वर्तमान में अनेक कानून और प्रावधान के अनुसार भी यह मान्य है कि आप द्विनामी परिवार या द्विवंशी परिवार के रूप में देख सकते हैं। अगला है एक विवाही परिवार। एक समय में एक ही स्त्री से एक ही विवाह करते हैं और विश्व में सर्वाधिक स्वीकार किया जाने वाला विवाह है। मार्गन ने सबसे विकसित प्रकार का परिवार इसे बताया है। मार्गन 238 परिवारों का अध्ययन करते हैं, जिसमें से तिरालीस एक विवाही थे और एक सौ पंचानवे बहुविवाही परिवार के रूप में देखा। और इसमें किसी एक स्त्री या पुरुष के मृत्यु के पश्चात आप दूसरा विवाह या कर सकते हैं, जिसे एक क्रमिक विवाह के रूप में देखते हैं। अर्थात व्यक्ति एक समय में एक ही स्त्री से विवाह करता है, अगर उस स्त्री की मृत्यु हो जाती है तो व्यक्ति दूसरा विवाह कर सकता है, तो इसी को एक क्रमिक विवाह कहते हैं। अगला है बहुविवाही परिवार। तो बहुविवाही परिवार जब एक स्त्री कई पुरुषों से या एक पुरुष कई स्त्रियों के साथ विवाह करता है तो उसे बहुविवाही परिवार कहते हैं। मर्डॉक ने पाँच सौ पैंसठ समाजों का अध्ययन किया था, जिनके तुलनात्मक रूप से 80 परसेंट समाजों में बहुविवाह का प्रचलन उन्होंने देखा था।
इस बहुविवाह कई प्रकार के हो सकते हैं। एक होगा बहुपति विवाह, बहुपति विवाही परिवार। स्त्री का विवाह एक से अधिक पुरुषों के साथ होता है। मार्डाक ने पाँच सौ पैंसठ समाजों में सिर्फ चार समाजों में यह पाए गए हैं, अर्थात बहुपति विवाह सिर्फ केवल चार समाजों में देखा गया है। यह दो प्रकार के होते हैं, एक भातृक बहुपति विवाही और एक अभातृक बहुपति विवाही। भातृक बहुपति विवाह में जो स्त्री है वह सभी सगे भाइयों के साथ विवाह करती है, जो, जो कि वर्तमान में देहरादून के जौनसार बाबर के खस जनजाति में पाई जाती है। और वहीं अभातृक बहुपति विवाह में सगे भाई न होकर संबंधी भी हो सकते हैं। ऐसा मालाबार के नायर, नीलगिरी की टोडा, तिब्बत के निर्धन समुदायों में पाया जाता है। और बहुपत्नी विवाह परिवार, तो एक पुरुष एक समय में एक से अधिक स्त्रियों के साथ संबंध रखता था। ऐसा मुख्यतः मुस्लिम समाज और अनेक जनजातियों में पाया जाता है। नागा, गोंड, बैगा, टोडा और लुसाई में बहुपत्नी विवाही परिवार का प्रचलन देखा जाता है। किसमें किसमें? नागा, गोंड, बैगा, टोडा, लुसाई। तो टोडा में देखिए भातृक बहुपति विवाह भी पाया जाता है और बहुपत्नी विवाह भी पाया जाता है। अगला नोट, नोट क्या है? 1955 में हिंदू विवाह नियम के तहत हिंदू समाज में एक विवाह को अनिवार्य कर दिया गया है। अर्थात 1955 में जो विवाह नियम है उसमें केवल एक विवाह की मान्यता दी गई है। केवल हिंदू समाज पर यह लागू, हिंदू, सिख, बौद्ध धर्म, ईसाई, इन समाजों पर यह हिंदू विवाह नियम लागू होता है। मुस्लिम समाज पर यह लागू नहीं होता है। यह भी एक बहुत ही जरूरी पॉइंट है। अगला, समूह विवाही परिवार, ग्रुप मैरिज family. तो ग्रुप मैरिज family में एक समूह के पूरे के पूरे पुरुष दूसरे समूह के पूरे के पूरे स्त्रियों के साथ विवाह करते हैं। और इसमें ऐसा होता है कि कोई भी पुरुष किसी भी प्रकार की स्त्री अर्थात किसी भी स्त्री के साथ सहवास या संबंध बना सकता है। तो मार्गन के अनुसार इस प्रकार के परिवार नीलगिरी के टोडा जनजाति में पाई जाती हैं। लुइस हेनरी मार्ग मॉर्गन ने इसे पुला पुनालुवन परिवार कहा है, अर्थात समूह परिवार को, समूह विवाही परिवार को इन्होंने पुनालुवन परिवार के रूप में देखा है। अगला है पितृसत्तात्मक परिवार, पैट्री लोकल या पैट्रीफोकल परिवार। इस प्रकार के परिवारों में पिता के पास सारे प्राधिकार होते हैं, सर्वाधिक प्रचलित परिवार होता है। भारतीय आर्यों, यूनानी, रोमनों, इब्रानियों आदि में पाया जाता है। आधुनिक समाजों में उत्पादन प्रणाली को बढ़ावा देने के लिए पितृसत्तात्मक परिवार को बढ़ावा दिया गया है। तो भारत में मुख्यतः पितृसत्तात्मक समाज है, जिसका उदाहरण आप मुख्य रूप से देख सकते हैं कि सारा के सारा जिम्मेदार या दायित्व आपके बड़े बुजुर्गों के हाथों में होता है।
मैकाइवर और पेज के अनुसार संपत्ति में बढ़ोतरी, कृषि का विकास, सत्ता का संकेंद्रण, कार्यों का विशेषीकरण जो आधुनिक समाज की विशेषता है वह पितृ समाज में साम्य खाती हैं। तो मैकाइवर पेज ने कहा जो आधुनिक समाज में औद्योगिक समाज की विशेषता के रूप में देखी जाती है वही पितृसत्तात्मक समाज की विशेषता है। मातृसत्तात्मक परिवार, तो इस प्रकार के परिवारों में महिलाओं के पास समस्त प्राधिकार होता है। ब्रिफाल्ट के अनुसार परिवार एक प्रारंभिक स्वरूप मातृसत्तात्मक है और इसका समर्थन कौन करता है? मार्गन, मैकलेनहन, बैकोफन, यह सभी परिवार की उत्पत्ति का स्वरूप मातृसत्तात्मक परिवार को मानते हैं, अर्थात वह प्रारंभिक स्वरूप मातृसत्तात्मक माना है। वर्तमान समय में मालाबार के नायर, यूरोक्विल्स भारतीयों में यह पाया जाता है मातृसत्तात्मक। आगे और परिवार के विषय में चर्चा करते हैं। तो नाभिकीय परिवार, न्यूक्लियर न्यूक्लियर family, तो पति पत्नी और उसके अविवाहित बच्चे होते हैं। इस प्रकार के family में उसे एकल family या नाभिकीय परिवार कहते हैं। संयुक्त परिवार, संयुक्त परिवार के रूप में हम ऐसे परिवारों की बात करते हैं। संयुक्त परिवार की सर्वप्रथम चर्चा हेनरी मैन ने किया और कहा कि जब किसी परिवार में कम से कम तीन पीढ़ी के लोग होते हैं, जैसे हम, हमारे पिताजी और हमारे दादाजी एक ही परिवार में रहेंगे तो उसे हम संयुक्त परिवार के रूप में देखेंगे। तो यह हेनरी मैन है। इरावती कर्वे के अनुसार, तो इरावती कर्वे के अनुसार जो है संयुक्त परिवार ऐसे व्यक्तियों का समूह होता है जो सामान्यतः एक ही घर में रहते हैं, एक ही रसोई में भोजन बनाते हैं, जो संपत्ति में सम्मिलित स्वामी मतलब सामूहिक स्वामित्व रखते हैं, सामान्य पूजा में भाग लेते हैं और किसी न किसी प्रकार से एक दूसरे से रक्त संबंधी होते हैं। तो इरावती कर्वे ने कहा है कि संयुक्त परिवार के रूप में हम उन्हें देखेंगे जिनका एक सामान्य निवास होगा, एक रसोई एक रसोई में भोजन बनता हो, संपत्ति पे सबका सामूहिक अधिकार हो, एक पूजा में सब लोग समान रूप से सम्मिलित होकर भाग लेते हैं सामूहिक रूप से, और यह एक किसी न किसी प्रकार से एक दूसरे से रक्त के माध्यम से जुड़े होते हैं। इन्होंने संयुक्त परिवार बताया है। जेडी मैन ने मालाबार के नायरों में प्रचलित परिवारों को तारवाड़ या संयुक्त परिवार का पूर्णतः उदाहरण माना है। तो जो नायरों में तारवाड़ परिवार होता है उसे जेडी बेन ने संयुक्त परिवार का एक उपयुक्त उदाहरण के रूप में देखा है। अगला है विस्तृत परिवार। विस्तृत परिवार में संयुक्त परिवार में अन्य सदस्य या नातेदार होते हैं जो अन्य विस्तृत परिवार कहलाते हैं। तो यहाँ पे कहते हैं जब संयुक्त परिवार में कुछ वैवाहिक नातेदार जुड़ जाते हैं तो उसे हम विस्तृत परिवार के रूप में देखेंगे।
गेराल्ड के अनुसार सॉरी विस्तृत परिवार में कम से कम तीन पीढ़ियों से सदस्य होते हैं और इनके अनुसार रक्तमूलक परिवार के नाम से भी जाना जाता है। तो गेराल्ड ने कहा कि परिवार में कम से कम तीन पीढ़ियाँ होती हैं और इन्हें हम रक्त संबंध के नाम से भी जाना जाता है। वहीं विवाह संबंधी परिवार, ऐसे परिवार जहाँ पर वैवाहिक संबंधों पर जोर दिया जाता है, यद्यपि इनमें विवाह संबंधी तथा रक्त संबंधी दोनों परिवार साथ साथ रहते हैं, तो इस परिवार में दाम्पत्य परिवार भी कहा जाता है। अन्य है रक्त संबंधी परिवार। इस प्रकार के रक्त संबंधों में अधिक महत्व दिया जाता है। इसे पत्नी को बाहरी व्यक्ति माना जाता है, जैसे हिंदू परिवारों में। अगला है संतानात्मक परिवार। तो संतानात्मक परिवार ऐसे परिवार होते हैं जहाँ बच्चे प्रभुत्वशाली होते हैं, उनकी इच्छाएँ परिवार की नीतियों को निश्चित करती हैं। यह आधुनिक परिवारों की विशेषता है। तो विलियम लॉयड वार्नर ने नाभिकीय परिवार के दो बताए हैं, दो प्रकार के नाभिकीय परिवार बताए हैं, एक माता पिता भाई बहन और एक पति पत्नी पुत्र पुत्री। तो माता पिता भाई बहन जो परिवार होता है वह जन्ममूलक परिवार होता है, इसमें व्यक्ति का जन्म होता है। वहीं प्रजनन मूलक परिवार में इसमें व्यक्ति का स्वयं से विवाह के बाद जो परिवार बनाता है उसे इन्होंने प्रजनन मूलक परिवार के रूप में देखा है। तो लॉयड वार्नर जन्ममूलक और प्रजनन मूलक परिवार की चर्चा करते हैं। अगला है चट्टोपाध्याय ने तीन प्रकार के परिवारों की चर्चा की है। तो चट्टोपाध्याय जो है वह साधारणतः साधारण परिवार, मिश्रित परिवार और संश्लिष्ट परिवार की चर्चा करते हैं। साधारण परिवार में नाभिकीय परिवार के समान माना है इन्होंने, और मिश्रित परिवार में व्यक्ति स्त्री किसी एक की मृत्यु के बाद पुनर्विवाह या बहुविवाह करता है, उसे मिश्रित परिवार के रूप में चट्टोपाध्याय देखते हैं। वहीं संश्लिष्ट परिवार में संयुक्त परिवार या मिश्रित परिवार को रखते हैं। अगला है बर्गेस एवं लाक। बर्गेस एवं लाक ने व्यक्तियों के व्यवहार के आधार पर परिवार की चर्चा चर्चा की है। इन्होंने कहा संस्थागत और दूसरा सहचारिता। संस्थागत और सहचारिता। सदस्यों को व्यवहार के नियंत्रित करने के लिए रूढ़ियों और जनमत का प्रयोग किया जाता है, उसे इन्होंने संस्थागत परिवार के रूप में देखा है। और सदस्यों के व्यवहार को जब स्नेहपूर्ण और मतैक्य मूल्यों से निर्धारण नियंत्रण किया जाता है तो उसे सहचारिता का परिवार के रूप में देखा है। अगला जिमरमैन जिमरमैन न्यासधारी, गृहस्थ और आणविक परिवार की चर्चा करते हैं। इन्होंने कहा न्यासधारी परिवार की स्वार्थ की प्राथमिकता देता है, अर्थात भारतीय संयुक्त परिवार। वहीं गृहस्थ परिवार गृहस्थ परिवार स्वार्थ के मध्य संतुलन की स्थिति बनाए रखता है, अर्थात शहरी परिवार। और आणविक परिवार के रूप में इन्होंने कहा व्यक्ति का स्वार्थ प्रमुख होता है।
जो कि इसमें व्यक्ति आणविक परिवार को इन्होंने न्यूक्लियर family के रूप में भी बताया है, उसी के समान बताया है। आगे मार्डाक, मार्डाक ने स्वतंत्र नाभिकीय परिवार बताया है और मिश्रित नाभिकीय परिवार। जो स्वतंत्र नाभिकीय परिवार होता है वह अकेला होता है, जिसमें व्यक्ति, उसकी पत्नी, उसके अविवाहित बच्चे होते हैं। और मिश्रित परिवार जो होता है उसमें कई नाभिकीय परिवार पाए जाते हैं, जैसे व्यक्ति, उसकी पत्नी, उसके अविवाहित बच्चे, व्यक्ति का भाई और उसकी पत्नी, उसके बच्चे, अविवाहित बच्चे और उसके माता-पिता। लिंटन के अनुसार समरक्त परिवार और विवाह संबंधी परिवार। लिंटन ने दो प्रकार के विवाह बताए हैं, समरक्त परिवार और विवाह संबंधी परिवार। वहीं फ्रेडरिक लिप्ले के अनुसार शाखा परिवार, पितृसत्तात्मक परिवार, अस्थायी परिवार और विशिष्ट परिवारों की चर्चा ये करते हैं। यंग और विलमोट के अनुसार सम्मित परिवार की अवधारणा यंग और विलमोट ने दिया है। गोल्ड और थ्रोप ने लाक और लाकवुड, गोल्ड थ्रोप और लाकवुड ने निजी परिवार की चर्चा की है। अगला है एरेगेंसबर्ग और किम्बाल। इन्होंने किसानों के अध्ययन के आधार पर अपनी पुस्तक family and community in Ireland में पूर्व औद्योगिक परिवार और क्लासिकल विस्तृत परिवार की चर्चा की है। तो कुछ अन्य परिवारों के बारे में देख लेते हैं। एक स्वायत्त मूलक परिवार होता है, ऑटोनॉमिक family, जिसमें पति पत्नी कोई भी निर्णय ले सकता है। द्विस्थानिक परिवार, पति पत्नी और अपने जन्म मूलक परिवार में रहते हैं। तनामूलक परिवार, यह अवधारणा जो है फ्रेडरिक लिप्ले से संबंधित है। परिवार के सदस्य अलग अलग रहते हैं लेकिन समारोहों में एक साथ आ जा सकते हैं। प्रतिशत या सम्मित परिवार, यह पूर्णतः आत्मनिर्भर परिवार होता है। यंग और बिलबोर्ड ने अपनी पुस्तक में सम्मित परिवार, पुस्तक द सिमेट्रियल family में सम्मित परिवार की संज्ञा दी है। वैवाहिक भूमिका पति पत्नी की समान होती है। परिवार के सदस्य अन्य संबंधियों से कोई सहायता नहीं लेता है। अगला समान समन्वयवादी परिवार, परिवार के सभी सदस्य निर्णय ले सकते हैं, यह समन्वयवादी परिवार होता है। क्लासिकल विस्तृत परिवार, ऐसे परिवार में पति पत्नी और उनके माता-पिता तथा अविवाहित बच्चे और भाई बहन होते हैं। यह परिवार उत्पादक परिवार के रूप में कार्य करता है, क्लासिक विस्तृत परिवार। अगला है द्वि एकल वंशात्मक परिवार, इसमें माता-पिता किसी के वंश के उद्देश्य उद्देश्य के अनुसार वंश का निर्धारण होता है या पूर्व निर्धारित होता है। यह सूडान के, जिसका अध्ययन इवांस प्रिचार्ड द्वारा किया गया, कि न्यूर जनजाति में पाया जाता है।
अगला तो आज की यहीं समाप्त करते हैं। आगे हम देखेंगे परिवार के अध्ययन के परिप्रेक्ष्य, पर्सपेक्टिव, जो दृष्टिकोण है उनको देखेंगे। तो यह थे परिवार के प्रकार या उसके टाइप, जिसके बारे में हम विस्तृत चर्चा किए हैं। तो वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद और डेली क्विज के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल sociology classes पर के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवाया जाएगा लिंक, आप वहां पर देख सकते हैं। या पर at the rate Rajput Sunny, at the rate करके राजपूत सनी करके आप हम टेलीग्राम चैनल को सर्च कर सकते हैं, तो आप जुड़ सकते हैं। तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को बजाएं। धन्यवाद।